Hello everyone, welcome back to my channel. LOVE CONTRACT का नेक्स्ट एपिसोड लेकर आई हूँ। प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना एंड कमेंट करके बताना ये FF कैसा लग रहा है आप सबको। पिछले एपिसोड में हमने देखा था वांगजी और विंग के शादी का इंतज़ाम सारा कुछ कंप्लीट हो गया था, सारे गेस्ट आ गए थे, पूरा आइलैंड एकदम सज चुका था शादी के लिए। वांगजी जो हर एक चीज़ को बहुत ही परफेक्टली करना चाहता है, इसलिए वो खुद हर एक चीज़ को देख रहा है। डेकोरेशन से लेकर सारे पार्टीज जो अरेंज किए गए हैं वो कैसे होने वाले हैं, इन सारी चीज़ों के बारे में वो खुद सारे ऑर्गेनाइजर्स के साथ डिस्कशन कर रहा है। उसके साथ ऑब्वियसली उसका ब्रदर और फ्रेंड्स तो है ही। अब हम आगे देखते हैं। नाइट में दो पार्टीज अरेंज किए गए थे, एक ओमेगास के लिए और एक अल्फास के लिए। सारे गेस्ट जो शादी में आए हैं उनके लिए डिनर पार्टी अरेंज किया गया था और अल्फास और ओमेगास के लिए जो पार्टी है उनमें बहुत कम लोग इनवाइटेड थे। मतलब वो बैचलर पार्टी जैसा ही होने वाला था। ओमेगास की पार्टी में तो विंग, यानली, जियांग चैंग, निये हुएसांग, इन चारों के अलावा और कोई था ही नहीं। हाँ, बहुत सारे सर्वेंट्स थे और वो सब ओमेगास थे और कोई नहीं। और अल्फास के पार्टी में हाँ कुछ यंग बिजनेसमैन्स को इनवाइट किया गया था और कुछ बड़े-बड़े बिजनेस टाइकून्स के बच्चों को, मतलब जो अल्फा है उन्हें इनवाइट किया गया था। वो भी ज़्यादा लोग नहीं, वांग जी, लैन शिचैन, वेनचिंग और सॉन्गलैंड को छोड़कर सात आठ अल्फाज ही होंगे जो उस पार्टी में आए थे। बाकी सबके लिए ही डिनर पार्टी अरेंज किया गया था जिसे होस्ट अंकल कर रहे थे। विंग एक सिल्की पिंक नाइट सूट में था और बाकी सारे लोग वाइट कलर के नाइट सूट में थे, जिसमें हल्का पिंकिश ग्लो आ रहा था, मतलब एकदम शिमरी टाइप का ग्लो आ रहा था पिंकिश। विंग जिससे थोड़ा अजीब लग रहा था क्योंकि उसे पिंक कलर उतना पसंद नहीं है, बट यानली उसे बहुत ज़्यादा पसंद है, इसलिए यानली विंग को पिंक कलर में ही देखना चाहती थी। यानली को विंग पता नहीं क्यों बहुत प्यार करने लग गया था, एकदम अपने बड़े शिजे की तरह, इसलिए उसने मना नहीं किया। विंग को सर्व करने जितने भी ओमेगास उस पार्टी में थे ना, उन सबने वाइट कलर का ड्रेस कोड मेंटेन किया था, बट उनका फॉर्मल था और इन चारों ओमेगास का नाइट सूट था। तो सब एक साथ गोल होके बैठे, विंग, निये हुएसांग, यानली, जियांग चैंग सब एक साथ गोल होके बैठे। उनके बीच एक बॉटल था। लगभग तीन घंटे से वो सब पार्टी इंजॉय कर रहे हैं। बहुत सारा डांस हुआ, फिर अलग-अलग गेम्स भी खेले, गाना भी गाया सबने। अब वो सब ट्रुथ एंड डेयर खेल रहे थे। एक बियर का बॉटल बीच में घूम रहा था और चारों ओमेगास उस बॉटल को अच्छे से देख रहे थे। वो बॉटल घूमते हुए सीधा जियांग चंग के सामने जाके रुक गया और उस बॉटल का बैक विंग के सामने रुका। मतलब विंग क्वेश्चन पूछेगा जियांग चंग से। विंग ने एक शैतानी स्माइल दिया और जियांग चंग से पूछा, ट्रुथ और डेयर? जियांग चंग जो ट्रुथ तो कभी भी नहीं लेगा, इसलिए उसने डेयर ही चूज किया। जैसे ही जियांग चंग ने डेयर चूज किया ना, विंग का वो शैतानी हंसी और भी ज़्यादा चौड़ा हो गया था, जिसे देखकर जियांग चंग ने गल्प किया, उसे डर लग रहा है, लेकिन अब वो कुछ कर भी नहीं सकता, इसलिए वो चुपचाप विंग क्या चाहता है वो सुनने के लिए विंग की तरफ देखने लगा। यानली और निये होएसांग भी विंग को बहुत ही गौर से देख रहे थे। विंग ने कहा, अचिंग अपना फ़ोन निकालो, शिचनगा को कॉल करके अपना फीलिंग्स कन्फेस करो। ये इतना सडन था ना, और विंग ने एकदम डायरेक्ट बोला था, जिसे सुनकर जियांग चंग के सर के ऊपर आसमान आके टूट पड़ा था। उसे समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या कहे। वो हैरान है, क्या क्या विंग को सब पता चल गया है, लेकिन कैसे? जियांग चंग यही समझने की कोशिश कर रहा था और बाकी दो ओमेगास बहुत ही हैरानी से जियांग चंग को देख रहे थे, निये होएसांग और यानली। निये होएसांग और यानली को तो कुछ पता ही नहीं है, और जियांग चंग हमेशा जैसे चिड़चिड़ा रहता है, उसे देखकर ऐसा लगता भी नहीं है कि वो किसी के प्यार में है या फिर वो रिलेशन में है। वो तो हैरानी से बस सुने जा रहे थे, लेकिन कुछ कहा नहीं। जियांग चंग क्या करने वाला है यही देखना है। जियांग चंग जो कुछ देर तक तो बर्फ़ की तरह जमा रहा और उसके बाद उसने अपना वो एटीट्यूड, मतलब जो वो हमेशा रखता है वही एटीट्यूड दिखाते हुए कहा, क्या नॉनसेंस बक रहे हो विंग, मैं कुछ ऐसा वैसा नहीं करने वाला। विंग ने कहा, तुमने डेयर ही तो चूज किया था, इसलिए मैंने डेयर दिया, तुम ऐसा नहीं कह सकते। जियांग चंग को समझ नहीं आ रहा था कि वो विंग को कैसे रोके। फिर जाके उसे कुछ याद आया। उसने कहा, ओके मैं ये नहीं कर सकता, इसके बदले तुम मुझे जो पनिशमेंट दोगे मैं उसे एक्सेप्ट करूंगा। यह सुनने के बाद विंग का चेहरा उतर गया था। उसने सोचा था कि जियांग चंग कर देगा कन्फेस, लेकिन उसने ऐसा नहीं किया। विंग जो समझ नहीं पा रहा था कि वो क्या पनिशमेंट दे, तभी निये होएसांग कहता है, गाइस हम बस बियर की बॉटल को घुमा क्यों रहे हैं, हमें उसे पीना भी चाहिए, है ना? मैंने और विंग ने ड्रिंक करना तो दूर, बियर को टेस्ट करके भी नहीं देखा कभी, तो आज क्यों ना हम टेस्ट कर ही ले। यानली जी, अच्छा क्या तुम दोनों ने ड्रिंक किया है? दोनों जियांग सिबलिंग्स अपना सर हाँ में हिला देते हैं, हाँ वो ड्रिंक कर चुके हैं बहुत पहले। यानली अपनी मॉम के साथ पार्टीज में जाके ड्रिंक करती थी, मतलब ऑब्वियसली हाई सोसाइटी की पार्टीज है, उसकी मॉम ही उसे देती थी। यानली कभी भी इन सारी चीज़ों में कंफर्टेबल फील नहीं करती थी, लेकिन अपनी मॉम से वो इस बात को लेकर बहस भी नहीं करना चाहती थी, इसलिए वो चुपचाप ड्रिंक करती थी। और जियांग चंग का भी सेम ही हालत है, तो वो दोनों ड्रिंक करते हैं पार्टीज में, ऐसा नहीं रेगुलर। जियांग चंग और यानली के हाँ में सर हिलाने पर निये होएसांग बहुत ही उदास हो गया। उसने विंग को हिलाते हुए बोला, विंग देख रहे हो, बस हम ही अच्छे हैं, हमने ही आज तक ड्रिंक नहीं किया, आज तो करना है, कोई बहाना नहीं सुनूंगा। विंग जिसने सोचा कि हाँ चलो एक दिन करते हैं, शादी का माहौल है, तो अगर थोड़ा बियर टेस्ट किया भी जाए तो इसमें कोई गुनाह थोड़ी है, इसलिए विंग मान गया। तो निये होएसांग अब सबको कहता है कि जो भी डेयर्स को या ट्रुथ को नहीं कहना चाहता, मतलब अगर जो डेयर दिया गया वो नहीं करना चाहता या फिर कुछ सच नहीं बोलना चाहता, उन्हें तीन तीन बियर के शॉट्स लेने होंगे। जिसे सुनकर जियांग चंग ने तुरंत अपना सर हाँ में हिला दिया। हाँ, लैन शिचान को प्रपोज करने से ये ज़्यादा आसान चीज़ है बियर पीना, इसलिए जियांग चंग ने तुरंत तीन शॉट पी लिया और फिर एक बार बियर की बॉटल को घुमाया गया। इस बार बियर का बॉटल सीधा विंग के ऊपर आया और निये होएसांग उसके सामने था, तो निये होएसांग उसे सवाल करने वाला है। निये होएसांग ने पूछा, विंग ट्रुथ लेगा या डेयर? विंग डेयर नहीं करना चाहता, पता नहीं ये लोग क्या बोल देंगे, इसलिए विंग ने कहा ट्रुथ। निये होएसांग उछल पड़ता है जैसे कि वो इसी का ही तो इंतजार कर रहा था। उसने कहा, ओके बताओ विंग, लान वांगजी बेड में कैसे है, मतलब क्या तुम ब्रदर लान को झेल पाते हो या नहीं? ये सुनकर विंग का पूरा चेहरा लाल हो गया था। जियांग चैंग खांसने लगा था और यान ली हंस रही थी। विंग बेचारा इस सवाल का क्या ही जवाब देता, इसलिए उसने तुरंत तीन बियर के शॉट्स ले लिए। बियर का टेस्ट उसे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा, बिल्कुल भी नहीं, लेकिन इसमें कुछ अलग है, मतलब टेस्ट तो अच्छा नहीं लग रहा, लेकिन ऐसा भी नहीं लग रहा कि अच्छा टेस्ट अच्छा नहीं है तो नहीं पियेंगे, ऐसा नहीं लग रहा था। खैर इसके बाद एक के बाद एक सवाल पूछे गए, हर किसी का नंबर आया और हर किसी ने कुछ ना कुछ जवाब दिया या फिर टाल दिया। अब एक बार फिर बॉटल विंग की तरफ गया, बॉटल का बैक यानली पर गया। अब तक सात आठ बार ये गेम खेल चुके हैं सब, लेकिन एक बार भी यानली और विंग आमने सामने नहीं हुए। मतलब यानली नी होएसांग या जियांग चंग के आमने सामने हुई है, बट विंग और यानली आमने सामने नहीं हुए हैं। यानली क्या कहने वाली है ये विंग को नहीं पता। उसे लगा यानली शिजे कितनी अच्छी है, वो कुछ ज़्यादा नहीं करेंगे, मतलब कुछ ऐसा नहीं करने कहेंगे जो इम्पॉसिबल हो। बट विंग का सोच एकदम गलत निकला। यानली हंसते हुए कहती है, विंग ट्रुथ और डेयर।
विंग ने इस बार सोचा कि वो डेयर चूज़ करेगा, क्योंकि जब भी वो ट्रुथ चूज़ कर रहा है, तब कुछ ना कुछ उल्टा सीधा ही सवाल उसके सामने आ रहे हैं जो बहुत एम्बेरसिंग है, बहुत ज़्यादा शर्मनाक है। उनका आंसर विंग नहीं दे पा रहा था, इसलिए उसने डेयर चूज़ किया। यानली स्माइल करती है और कहती है, ओके, अभी तुम वांगजी के पास जाओगे और उसे सबके सामने किस करोगे, और तुम इस डेयर को बिल्कुल भी मना नहीं कर सकते, क्योंकि हम सबने किसी ना किसी तरीके से क्वेश्चंस के जवाब दिए हैं। ज़्यादा क्वेश्चंस को हमने नहीं टाला, तुम बहुत सारे क्वेश्चंस को टाल चुके हो। I know वो एम्बेरसिंग था, लेकिन हमारे सामने बोल सकते थे, बट तुमने नहीं बोला। तो अब तुम इस डेयर को कंप्लीट करोगे विंग। विंग बेचारा कुछ समझ नहीं पा रहा था। एक तो उसका दिमाग धीरे धीरे ना जैम हो रहा था, उसे महसूस हो रहा था कि उसका दिमाग धीरे धीरे काम करना बंद कर रहा था, उसे थोड़ा थोड़ा नशा हो रहा था। और यही हाल बाकी तीन ओमेगास का भी था, उन्हें भी नशा चढ़ रहा था। नशे में इंसान के अंदर कुछ ज़्यादा ही हिम्मत आ जाता है, लेकिन फिर भी विंग हिचकिचा रहा था। बट अब जियांग चंग विंग के पास आता है और विंग के कंधे पर हाथ रखते हुए कहता है, Wing you can do it, तुम कर सकते हो, तुम ये कर सकते हो, इसमें कौन सा बड़ी बात है। वांगजी तुम्हारा अल्फा है, तुम उसके साथ कुछ भी कर सकते हो, इसमें इतना सोचने वाला क्या है। निये हुएसांग भी विंग को चेयर कर रहा था, बोल रहा था, गो विंग, तुम कर सकते हो, तुम डरो मत, वांगजी तुम्हें खा नहीं जाएगा, वो बेचारा पूरा पागल हो जाएगा। विंग जिसे अब ऐसा लग रहा था कि वो कर पाएगा, क्यों नहीं कर पाएगा, वांगजी तो उसका अल्फा है, वो ज़रूर कर पाएगा। विंग जो अब उठकर खड़ा हो गया, लेकिन वो ठीक से चल नहीं पा रहा था। वो इधर उधर ढोलते हुए थोड़ा आगे गया, बट उसे कुछ याद आया, फिर से वो वापस आ गया। तीनों ओमेगास जो विंग के पीछे ही थे वो भी रुक गए। विंग उनके पास आया और बोला, बट हम तो शादी से पहले नहीं मिल सकते ना, तो तो मैं कैसे किस करूँगा? नहीं, प्लान कैंसिल। ये कहते हुए विंग सीधा विला के अंदर जाने वाला था, लेकिन तीनों ओमेगास ने विंग को खींच लिया और बोला, शादी से पहले थोड़ा बहुत ऐसे मिलने में कुछ नहीं जाता। तो विंग तैयार हो ही गया वांगजे से मिलने जाने के लिए। दूसरी तरफ सारे अल्फाज जो पार्टी को एंजॉय कर रहे थे, वांगजी भी आज खुलकर पार्टी को एंजॉय कर रहा था। उसने सच में कभी भी इस तरीके से पार्टी एंजॉय नहीं किया जिस तरीके से वो आज कर रहा था। सब मिलकर बहुत सारे बातें कर रहे थे, हंसी मजाक कर रहे थे। मतलब वहाँ पर कोई बिजनेस रिलेटेड बातें नहीं हो रहा था, सिर्फ हंसी मजाक हो रहा था, लड़कों के बीच जैसे बातें होते हैं शादी से पहले, अल्फाज उस तरीके से ही बातें कर रहे थे। पार्टी में जिन जुशुआन आया था। जिन जुशुआन अब पूरी तरीके से ड्रंक हो चुका था। उसने टोलते हुए वांगजी के पास जाने का कोशिश किया, लेकिन वो जा नहीं पाया। गार्ड्स नहीं, वांगजी के आसपास उसे घेर कर वेंचिंग, लैन शिचैन, सॉन्गलैंड और वांगजी के कुछ क्लोज बिजनेस पार्टनर्स थे, जिन्हें देखकर जिन जुशान इरिटेट हो गया। उसे गुस्सा आ रहा था बहुत ज़्यादा। ये लोग वांगजी से, लान वांगजी से चिपके हुए हैं, सब के सब मतलब ही है और बहुत ज़्यादा पैसे का कंगाल है। इतने बड़े बड़े बिजनेस है, बट फिर भी वांगजी के तलवे चाटते रहते हैं। ये सोच रहा था जिन जुशान, वो खुद क्या है। सच में इंसान अपना नहीं सोचते, मतलब वो खुद क्या है ये नहीं सोचते, दूसरों की बुराई करने में लग जाते हैं। वो भी तो वांगजी को तेल देने के लिए ही जाने वाला था, लेकिन उसे मौका नहीं मिल रहा। बहुत मुश्किल से वो उनके बीच जाके पहुंचा और फिर वो सबका ध्यान अपनी तरफ खींचने के लिए कहता है, ओके आज ये बैचलर पार्टी है तो ये इतना सूखा सूखा क्यों है मिस्टर लान वांग जी? अपना बैचलर पार्टी अब ऐसे सूखा नहीं रख सकते। वांग जी को कुछ समझ नहीं आया, सूखा कहाँ पर है, दोस्त है, मस्ती मजाक हो रहा है, यहाँ पर ड्रिंक भी किए जा रहे हैं सब, तो फिर सूखा कहाँ से दिख रहा है ये जिन जुशान को। लेकिन वांगजी ने कुछ कहा नहीं। वेंचिंग को बहुत गुस्सा आ रहा था, लेकिन वो चुप थी क्योंकि जिन जुशान गेस्ट है और गेस्ट के साथ बदतमीजी नहीं किया जाता, इसलिए वो चुप थी। वेंचिंग अब थोड़ा सा सख्त आवाज़ में कहती है, मिस्टर जिन, आप कहना क्या चाहते हो? पार्टी में कौन सा कमी है? जिन जुशान एक बार आसपास देखता है, बहुत बहुत अच्छा पार्टी अरेंज किया गया है, इतने कम लोगों को लेकर इतना लग्जरियस टाइप का पार्टी अरेंज करना, बस पैसों को दिखाना। जिन जुशान को ऐसा लग रहा है कि पैसा है इसलिए दिखा रहे हैं। जिन जुशान ने अपने मन में ही इस बात को रखा और फिर स्माइल करते हुए वेंचिंग की तरफ देखते हुए कहा, मिस वेंचिंग, मैं कहना चाहता था कि पार्टी सूखा सूखा लग रहा है, अगर कुछ ओमेगास को बुलाया जाता तो पार्टी कितना अच्छा होता। You know mister लान, आपको कुछ ओमेगास को बुलाना चाहिए था जो बहुत हॉट होंगे, उनके साथ थोड़ा समय स्पेंड कर लेते। शादी के बाद खुलेआम ये सब नहीं किया जा सकता, इसलिए बैचलर पार्टी में ये सब करना नॉर्मल है। आपको कुछ ओमेगास को बुलाना चाहिए था, या फिर आप मुझे भी इन्फॉर्म कर सकते थे, मैं आपके लिए बेस्ट बेस्ट ओमेगास लाता जो बहुत अच्छा सर्विस देते हैं। जिन जुशान के बातों को सुनकर वहाँ पर जितने भी लोग थे ना, सब एकदम साइलेंट मूड में चले गए थे। वांगजी ने अपना मुट्ठी एकदम टाइटली कस लिया था। गुस्से के मारे उसके सर के जो नस है ना, मतलब फोरहेड का जो नस, वो एकदम उभर आया था। और यही हाल लैन शिचैन, सॉन्गलैन, वेंचिंग इन सब का था। सब गुस्से से घूर रहे थे।
जिन जुशान को। बट जिन जुशान अभी नशे में था तो उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा था। अगर वो अपने होश में होता तो वो समझ पाता कि उसने कितना घटिया बात कह दिया है। बट वो अभी नशे में है, इसलिए वो कुछ समझ नहीं पा रहा था। वो तो स्माइल कर रहा था। जैसे उसने कुछ बहुत इंपॉर्टेंट सा याद करा दिया है लान वांगजी को। और लान वांगजी अभी ही उसे thank you कहने वाले हैं। वांगजी बस गुस्से से घूर रहा था, वो कुछ कह नहीं रहा था। वेंचिंग कहती है, मिस्टर जिन I know आप, आपका फैमिली जिस सोसाइटी में उठते बैठते हैं, वहाँ पर ये सारी चीज़ें बहुत नॉर्मल है। बट ट्रस्ट मी हमारे सोसाइटी में ये बिल्कुल भी नॉर्मल नहीं है। हम ऐसे चीप हरकतें नहीं करते। पार्टी के नाम से तो बिल्कुल नहीं। बैचलर पार्टी है, फ्रेंड्स बातें करेंगे, गॉसिप्स करेंगे और मस्ती मजाक करेंगे। इतना एंजॉयमेंट हमारे लिए काफ़ी है, इससे ज़्यादा हम और कुछ नहीं चाहते। जिस निशान को थोड़ा इंसल्ट फील हुआ, लेकिन फिर भी वो अपने चेहरे पर स्माइल बरकरार रख के वहाँ पर चुपचाप बैठ गया। फिर सब आपस में ही बात करने लगे। तभी एक गार्ड दौड़ते हुए आया। उसे देखकर वांगजी ने अपने आंखों को सिकोड़ लिया। वो गार्ड वांगजी के सामने आके कहता है, आ, मास्टर, यंग मास्टर आ रहे हैं। वांगजी हैरान था, विंग आ रहा है? क्यों, क्या कुछ हुआ है? वांगजी के सवालिया नज़रों को देखकर गार्ड थोड़ा हिचकिचा जाता है, थोड़ा डर भी जाता है, लेकिन वो क्या करे, उसे बोलना ही होगा। इसलिए उस गार्ड ने अपनी नज़रों को झुका लिया और कहा, मास्टर, लगता है यंग मास्टर ने थोड़ा ड्रिंक किया है, वो शायद नशे में है। ये सुनकर वांगजी तो जैसे आसमान से टपका। विंग कभी भी ड्रिंक नहीं करता। लैन शिचैन जो चुपचाप सुन रहे थे, वांगजी का एक्सप्रेशन देखकर लैन शिचैन ने वांगजी के कंधे पर हाथ रखा और बोला, वांगजी, मे बी सबने थोड़ा एंजॉय किया है, don't worry. अपने ब्रदर की बात को सुनकर वांगजी ने अपना सर हाँ में हिला दिया। उतने में ही दूर से विंग को आते देखकर सोंगलैन ने कहा, यंग मास्टर आ रहे हैं। सोंगलैन तुरंत उठकर खड़ा हो गया था। अब तक वो सब एक साथ ही बैठे हुए थे, बट विंग को देखकर सोंगलैन उठकर खड़ा हो गया। वांग जी, लैन शिचैन, वेंचिंग सब सामने देख रहे थे। वांग जी के आसपास जो फ्रेंड्स थे ना, मतलब बिजनेस पार्टनर्स और जो क्लोज फ्रेंड्स थे, साथ में जिन जुशान भी सामने देख रहे थे। सबका मुंह एकदम खुला का खुला रह गया था। सच में सामने ऐसा महसूस हो रहा था सबको कि कोई क्यूट डॉल आ रहा है जिसका फेस थोड़ा सा रेड हो गया है, शायद नशे की वजह से। विंग जो ठीक से चल नहीं पा रहा था, बट फिर भी थोड़ा बहुत लड़खड़ाते हुए भी वो ज़ोर ज़ोर से चलकर आ रहा था और उसके पीछे तीन ओमेगास आ रहे थे जो उससे थोड़ा दूर थे। विंग थोड़ा सामने आया तब जाके उन तीनों को सबने देखा। एक नज़र देखकर ही सबको पता चल गया था कि ये चारों ओमेगा से ड्रंक है, क्योंकि सभी थोड़ा बहुत लड़खड़ा रहे थे। विंग जो सीधा वांगजी के पास आ रहा था, विंग को अपने पास आते हुए देखकर वांगजी उठकर खड़ा हो गया।
विंग वांगजी के पास आया और वांगजी को घूरने लगा। वांगजी को कुछ समझ नहीं आ रहा था। एक तो विंग हद से ज़्यादा क्यूट लग रहा है और वांगजी को थोड़ा जलसी भी महसूस हो रहा है क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे लोग हैं। सभी विंग को इतने क्यूट हालत में देख रहे हैं। तो वांगजी को ये बात हजम नहीं हो रहा था और ऊपर से विंग उसे ऐसे घूर रहा था। वांगजी ने अपने आईब्रो को ऊँचा करते हुए पूछा, क्या हुआ? विंग जो अब तक वांगजी को घूरे जा रहा था, उसने वांगजी को ऑर्डर देते हुए कहा, बैठो। वांगजी एक शब्द में ही बैठ चुका था फिर से दोबारा। फिर विंग वांगजी के करीब आया और किसी को कुछ समझने का मौका दिए बिना विंग ने वांगजी के गाल को अपने दोनों हाथों से पकड़ लिया, वांगजी के फेस को अपने दोनों हाथों से पकड़ लिया और सीधा वांगजी के लिप्स पर किस करने लगा। वांगजी पहले शॉक्ड में चला गया था, लेकिन उसका शॉक्ड ज़्यादा देर टिका नहीं। वांगजी के लिप्स का वो टेस्ट और साथ में थोड़ा सा वो अल्कोहलिक टेस्ट भी उसे मिल रहा था, बियर का टेस्ट उसे मिल रहा था। दोनों ही वांगजी के लिए ड्रग जैसा काम कर चुका था। तुरंत वांगजी ने विंग को अपने हाथों में ग्रैब कर लिया था। लिटरली वहाँ पर वांगजी और विंग पैशनेटली किस कर रहे थे। लिटरली वहाँ पर सारे अल्फाज शॉक्ड में थे और ओमेगास उछल रहे थे। वो नशे में थे ना, इसलिए वो खुशी में उछल रहे थे। लैंड जो सबसे पहले अपने होश में आए थे, उन्होंने सबकी तरफ़ देखा और बोला, ओके गाइस, हमें जाना चाहिए। सारे अल्फाज अपना सर हमें हिला देते हैं और वहाँ से एक एक करके उठकर जाने लगते हैं। ऑब्वियसली पार्टी बहुत लॉन्ग टाइम तक चला था और अभी सबका जाना ही सही होगा, इसलिए सब एक एक करके जाने लगे। जिन जुशान जो उठ गया था, उसे बहुत गुस्सा आ रहा था। यानली वहाँ पर थी, लेकिन जिन जुशान का ध्यान यानली पर बिल्कुल भी नहीं था। उसका पूरा ध्यान विंग पर था और उसे बहुत गुस्सा आ रहा था, इसलिए वो वहाँ से गुस्से में चला गया। दूसरी तरफ़ विंग, वो अब वांगजी से खुद को छुड़ाने की कोशिश कर रहा था। वांगजी ने उसे एकदम टाइटली पकड़ लिया था, इसलिए वो वांगजी से खुद को छुड़ाते हुए हाँप रहा था। हाँपते हुए उसने कहा, हो गया। वांगजी ने सवालिया नज़रों से विंग को देखा और पूछा, क्या हो गया? विंग ने स्माइल किया और बोला, मेरा डेयर कंप्लीट हो गया। हाँ, डेयर कंप्लीट हो गया, डेयर कंप्लीट हो गया। निये होसांग जो उछल रहा था और बोल रहा था। सॉन्गलैंड जो निये होसांग को देख रहा था, हेल्पलेस होके देख रहा था। उसे ऐसा महसूस होने लगा कि इस ओमेगा की वजह से, मतलब निये होसांग की वजह से वो अपने नौकरी से हाथ धो बैठेगा। बट वो कुछ कह नहीं सकता, अपना दिल उसने दे दिया है। सब अपने अपने सोच में थे। तभी यानली सबके सामने आई और कहने लगी, ये एक डर था गाइस, अब हमें जाना है क्योंकि शादी से पहले मिलना मना है, एकदम मना है। ये कहते हुए यानली वांग जी के गोद में बैठे हुए विंग का हाथ पकड़ती है और विंग को खींच कर ले जाने लगती है। विंग भी एक ओबीडिएंट बच्चे की तरह यानली के पीछे जाते हुए वांग जी को बाय बाय कर रहा था। वांग जी बैठकर बस देख रहा था, उसके मुंह से बस एक ही शब्द निकला, सीरियसली। पीछे से लैन शिचैन और वेंचिंग एक साथ बोल पड़े, I know Wang जी, हम समझते हैं तुम्हारा दुख। हे एवरीवन, आज का एपिसोड यहीं पर ख़त्म होता है। नेक्स्ट एपिसोड में मिलते हैं। ज़रूर बताना आज का एपिसोड कैसा लगा। Bye bye.